हाई फ्रेंस नमस्कार विष्णु फुरान की कथा है जो विष्णु भगवान ने रूप लिये थे कच्छा पवतार तो आए हम जानते हैं कुर्म अवतार को कच्छा पवतार यानि कच्छवा अवतार भी कहते हैं कुर्म अवतार में भगवान विष्णु ने छीर सागर के स समुद्र मंथन के समय मंदर परवत को अपने कोच पर संभाला था। इस पर कर भगवान विश्नु मंदर परवत और वासुकी नामक सर्व की सहायता से देवो यम अशुरों ने समुद्र मंथन करके चोदा रतनों की प्राप्ती की। इस समय भगवान विष्णू ने मोहिनी रूप भी धारन किया था। ब्रह्माखंड आठ में वर्नन है कि इंद्र ने दुर्वासा द्वारा कूपी थोकर दुर्वासा ने साप दिया तुम्हारा बैभव नश्ठ होका। परिनाम सरूप लच्मी समुद्र से लुप्थ हो गई। तत पश्चात विष्णू के आदेश अनुसार देवताओ तथ देतों ने लख्ष्मी को पुना प्राप्त करने के लिए मंदर चाल की मंथनी तथा वासुकी की डोर बना कर छीर सागर का मंथन किया। मंथन करते समय रसा तल को जाने लगा तो विष्णू ने कच्छप के रूप में अपनी पीठ पर धारन किया और देव दानों ने समुद्र से अम्री तेवम लक्ष्मी सहीत चौदा रत्नों की प्राप्ती की। इसी समय से कच्छप आवतार की एक अथा है। मेरे वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। थेंक्यू नमस्कार।